नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म गुरुवार 10 august 2023 को जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया नक्षत्र राशि और जन्म अक्षर क्या रहेगा, आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म 10 अगस्त को सुबह 12 ए एम से दो बजकर उनतीस मिनट ए एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का, का पाया रहेगा स्वर्ण कृतिका नक्षत्र का चौथा चरण वृष राशि और ए अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म दो बजकर तीस मिनट ए एम से आठ बजकर उनचास मिनट ए एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का प्रथम चरण वृष राशि और ओ अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म आठ बजकर पचास मिनट ए एम से तीन बजकर ग्यारह मिनट पी एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का दूसरा चरण वृष राशि और वा अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म तीन बजकर बारह मिनट पी एम से नौ बजकर पैंतीस मिनट पी एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का तीसरा चरण वृष राशि और वी अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म नौ बजकर छत्तीस मिनट पी एम से चार बजकर एक मिनट ए एम ग्यारह अगस्त 2023 को जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का चौथा चरण वृष राशि और वो अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। धन्यवाद।